बिग बॉस के खर के अंदर अब यहाँ पर मिला है एक बार और बड़ा मौका। यहाँ पर अब एक तरफ जहां कृतिका को लवकेश ने टॉर्चर का टास्क दिया, वहीं अब कृतिका के हाथ में पावर आई है। और यहाँ पर कृतिका को बिग बॉस ने कहा है कि आप किसे टॉर्चर करना चाहेंगे। हम आपको बता दे कि यहाँ पर अब कृतिका ने लिया है बहुत ही बड़ा फैसला। यहां पर अब खृतिकश करना चाहती है लवकेश को और यहां पर गार्डन एडिया में रखा गया है एक बॉक्स। उस बॉक्स के अंदर लवकेश को रहना है। यह लवकेश पर डेपेंड करता है कि वो कितनी देर इस बॉक्स में सर्वाइफ कर सकता है। हम आपको बता दें कि यहाँ पर अब लवकेश उस बॉक्स के अंदर ही रहेगा और बाकी घरवाले इस बात की कोशिश करेंगे कि लवकेश जो है बॉक्स से बाहर आ जाए यहाँ पर बाकी घरवाले इस बात की कोशिश करेंगे कि किसी भी तरीके से लवकेश उस बॉक्स में ज़ादा देर ना रह पाए जहां कृतिका को जेल में डाला गया वहीं दूसरी तरफ अब लवकेश को बॉक्स में यानि कि कृतिका और लवकेश में से जो इस टास्क को सबसे ज़ादा देर तक कर पाएगा वो सेफ हो जाएगा और ये बिग बॉस का आखरी टॉर्चर टास्क होगा और साथ ही घर के अंदर से एविक्षन का भी होगा ये आखरी टास्क तो इस तरीके से एक बहुत ही मुश्किल टास्क जो है इन लोगों को दिया गया है हम आपको बता दे कि यहाँ पर कल भी बिग बॉस ने टॉर्चर टास्क दिया था लेकिन इन लोगों ने उस टास्क की ही धज्जिया उड़ा दी थी इसी के लिए बिग बॉस ने इस बात की सजा दी है कि आप लोग किसी भी टास्क को अच्छे से परफॉर्म नहीं कर रहे और इसी लिए आप लोगों की सजा है कि आप लोग अब टास्क को अच्छे से करो और अब आपकी टीम में से एक-एक सदस्य को टॉर्चर के लिए चुना जाएगा जहां लवकेश ने कृतिका को चुना, वहीं कृतिका ने चुना लवकेश को आप इस बारे में क्या कहेंगे? कमेंट में अपनी राय लिख कर जरूर बताएं झारे चारे में टॉर्चर के लिए चुना जारे में लेख कि अराएं